संथाल प्रग्रणा में जहां आदिवासी अस्मिता खत्रे में है वहीं वहां रहने वारे गैर गैर मुस्लिम जो लोग हैं वहां पे हिंदू है बाकी अबादी जो है जो बंगला देशी गुस्पटियों के कारण पूरा आज बारूत के धेर पर डेमोगराफी चेंज के कारण संथाल पुरना खड़ा हुआ है उसके लिए एक भैंकर और भ्यावा इस्थिती वहां पैदा जिस तरह से बंगलादेशी गुस्पटियों ने पहले तो प्रतिविंदित गौ मास जो जार्कन पर प्रतिवंदित है पहले गौहत्या वहां की अजब वहां रहने वाले लोगों ने जार्गन के नागरिकों ने उसके विरोध किया तो पश्चिम मंगाल जो सटा हुआ है अंदर उसके दोनों का सिमांकन तई होता है एक थोटी सी नदी से नहर से तो यह जा करके यहां के मंगलादेशी गुस्पटियों दर घर पना के रखे हैं वहां पश्चिम मंगाल का मुशिदावाद जिला पड़ता है जंगिपूर लोग सभा पड़ता है और किसना नगर चितर है वहां से सेक बनोग द ढरखन घूस करके लोगों के घरों को तोड़ करके बं बाजी करके पक्तर बाजी करके गाडियां जला करके उनके घर को लूट करके इतना दह्सत विलाते हैं इतना मारते हैं कि पुलिश की पूरी च्हावन ही आ उसके बाद भी अपने सिमांकन से उपस्ची मंगाल पुलिस के उपस्थिती में लगातार पुलिस को भी ललकारते हैं कि भई हम आपको देख लेंगे एक बड़ी आबादी जो दो दिन से सुरच्छा में थी लगातार कह रही थी कि हमारे जानमाल की रच्छा हो लेकिन परिशासन सरकार सरकार के तरफ से कोई कदम नहीं उठाये गया एसपी डीसी ने वहाँ कम से कम सांती अस्था पिटकी जारगन के तरफ से लेकिन सरकार के तरफ से चुकी अंतर राजिया मामला था इसलिए जो कारवाई उसमे इमिडेट होनी चाहिए थी उदर जो रियक्षन होना की यह ता नहीं हो पाया पस्चिम मंगाल के पुलीस की उपस्तिती में वो लोग घुरदं करते रहें लोगों को डराते दमकाते रहें और बंदू का बम चलाते रहें ऐसे परिस्तिती में नागरिकों के भाई को देखते हुए बारती जनता पार्टी का पट्रिंदी मंडल बीस तारीकों वा गिया था और जो हम लोग ने स्तिती देखी उससे बात साबित हुई जो डेमोगराफी चेंज की बाते हम लोग कहते हैं वो कितना भ्याववा हो सकत है जिस जमीन पर पुर्खों से रहते थे आज वही लोग हिंदु लोग कह रहे हैं कि हम को यहां से कहिं दूसरे जगा ले गये इसाब हमको जीने नहीं देगा अगर पुलिस हड़ी आती है तो कहते है कि पुलिस कितने दिन आपको जीवन बचाएगी हम आपको देखेंगे अब स्वतंत्र भारत का नागरिक है जारखंड है भारत के अंदर पस्चिम मंगाल भारत के अंदर है गंतर है लेकिन पश्चिम मंगाल में राजनितिक सरचन जिस तरह से बंगला देशी गुस्पोइटियों को वहां आतंक फेलाए गया है लोकतंत्र की वहां हत्याय हुई है वहां चुनाव नाम का कोई चीज नहीं है और अगर कोई उसके राजनितिक दल का समर्थक नहीं है तो उसको बलतकार दुसकर्म अपहरन और मरने तक के लिए त्यार रहना पड़ता है उसा ही कुछ परियोग जारखन में भी जमीन को आप लोगते विच लए चले जाए और इस पूरे मामले पे न मुखमंत्री एक सब्द कहते है ना आप लोगों के लिए अभी एक नहीं कि नेता हैं किलपना सोरेंग जी यह कुछ कहती है ना जेमेम ना कॉंग्रेस के परवक्ता या उनके लोग कुछ कहते हैं पूरी तरह से संथाल प्रगणा में जहां आदिवासी अस्मिता खत्रे में है वहीं वहां रहने वारे गैर गैर मुसलिम जो लोग हैं वहां पे आज बारूत के धेर पर डेमोगराफी चेंज के कारे संथाल पुना खड़ा हुआ है उसके लिए एक भैंकर और भ्यावह इस्थिति वहां पैदा हुई है उस ग्रांड रियालिटी को बजाने के लिए राजपाल महोदय के पास आयते और आप लोगों से भी राची के तमा इसके डेमोगराफी चेंज होने से आधिवासी सहित है क्यांके जहार कंडियों के स्थितु करें हम सब लोगों ने राजपाल महोदय से कहा है कि इस विसे को आप संग्यान में लेकर खिंद्र और रजी की सेतु की रुप में आप प्राम करते हैं आप इसको करें हम लोगों इसके सरकार जो है इस पोरे मामले में सिर्फ और सिर्फ उदासिंता बरत रही है और उनको ऐसा लगता है कि नॉर्मल डेज्ट की गटनाओं के तरह इस गटना को रहा जाए जबकि जो गटना आप समझें कोई घटना होती है अभी घटित हुआ मनें अभी हुआ घटना पठर कहां से आगे इमिडियेट आप प्लान करके दिन जार दिन के बाद करते हैं तब को समझ में आता है इसका मतलब है यह बंगला देशी घुस्पेटी है चौबिस गंटे साथो दिन त्यार रखते हैं बम हतियार के साथ कि हमको जब ज़रूत पड़े तब हम इसको करने इसकार करते हैं